बात 15 साल पुरानी लगबख है जब दिल्ली के अंदर साइबर कैफे आरम हुए श्टार्ट हुए साइबर कैफे मतलब एक दुकान जिसके अंदर छोटे छोटे से केविन बने हुए हैं और वहाँ पर कुछ कम्पूटर रखे हुए है आप इंटरनेट से वहाँ जाके इंटरनेट का काम कर सकते हैं 10 रुपे घंटे के हिसाब से मैं उन दिनों साइबर कैफे में जाके जाता था तो वहाँ चैट रूम हुआ करते थे यानि कि वहाँ लोग chatting करते थे कोई भी कर सकता है किसी का कोई भी room जोइन कर सकता था तो मैं chat करता था तो chat करते समय एक बार एक बहुत ज़्यादा उंचा पड़ा लिखा व्यक्ति मेरे से टकराया और वो मुझे God के वारे में जान देने लगा जान का ही देने लगा, lecture देने लगा वो मुझे God के वारे में बातें करता और मैं अपना कोई छोटा सा प्रसंट उसको देता वो छोटे से प्रसंट में चित्त हो जाता फिर वो थोड़ा God का जितना उसने सीखा जितना वो जहां से पढ़के आया, जितना उसने सीखा फिर वो कुछ करता और फिर वो मैं को छोटा सा प्रसंट से करता फिर वो चारो खाने चित्त हो जाता ऐसे तीन, चार, पान दिन चले उसने मेरे पे अपना इंफ्लेंस करने के लिए अपनी धमक और अपनी दादागरी दिखाने के लिए उसने अपनी डिग्रियां बताई मुझे कि वो कितना पढ़ा लिखा है मैं तो आठमी पास बड़ी मुश्किल से विखती है मैं उसकी डिग्रियों का मुकाबला क्या करता तो वो सारी बातें चैट पर करने लगा गौड की महिमा करने लगा मैंने फिर एक छोटा सा कोशन किया वो फिर चारों खाने चित हो गया फिर उसकी महिमा खतम हो गई और वो ठक गया ठकने के बाद उसने मुझसे पूछा कि आप मुझे एक पसंद का जवाब दीजिए क्या आप गौड पर यकीन करते हैं तो मैंने उससे कहा कि तेरा गौड मेरे यकीन पर टिका हुआ है तो सोच तेरा गौड खड़ा कहा है ये सेंटेंस सुनने के बाद मैं फिर उसने गौड का परचार करना छोड़ दिया और उसने मुझसे माफी मांगी उसने दोनों हाथ मुझसे जोड़ के कहा कि मैंने बहुत लोगों को गौड के बारे समझाया सभी कन्विंस हो गए आज मैं आप से कन्विंस हुआ हूँ एक सेंटेंस ने मेरी जिन्दगी बदल दी कि अगर तेरा गौड मेरे यकीन पे टिका हुआ है तो तू सोच के तेरे गौड ख़डा कहा है तेरे गौड का स्टेंड क्या है तेरी गौड का तेरे का स्टेटस क्या है क्या पोईशन है ये बहुत महत्पुन सवाल है कभी किसी से बात करिएगा और किसी से जब बात करें और बात करते करते सोचिए और समझ ये तब आपको पता चलेगा कि इस सेंटेंस में कितना दम है सेंटेंस बहुत सिंपल सा है कि अगर तेरा गौड मेरे यकीन पिटिका है तो तु सोच के तेरा गौड कहां खड़ा है दरसल मैं इसलिए बोला हूँ आपको क्योंकि आप अपना यकीन फिरी में लुटाए जा रहे हैं यकीन मतलब आप पिट्टी करिया दे रहे हैं आप क्रिया वादी नहीं हैं पिट्टी क्रिया वादी हैं आप निकम में हैं नाका रहे हैं आप कंपिटेंट नहीं हैं आप दरसल कुछ करना नहीं चाहते इसलिए कोई और कुछ कर रहा है चारो तरफ कुछ कर रहा है देश में कुछ कर रहा है तो आप उस पे सिफ पिट्टी क्रिया दे रहे हैं क्रिया नहीं दे रहे हैं इसको ऐसे समझेए एक चित्रकार ने क्रिया करकर एक बहुत बढ़िया मूर्ती एक चैचु बनाई और वो उसने पड़शनी में रख दी और उसने एक बोर्ड वहां लगा दिया और कहा कि किसी भी व्यक्ति को अगर इसमें कोई कमी लगे तो यहां नोट कर दे लिख दे तो वहां जो भी व्यक्ति उसे देखने आता वो कोई ना कोई कुछ ना कुछ उसमें लिख देता हर एक व्यक्ति इसमें ये कमी है इसमें ये कमी है इसका दाथ थोड़ा ऐसा होता है इसकी आंक थोड़ी इसका रंग इसका नाक इसका बाल पचासो बात है उसमें हर व्यक्तिने लिखती है उस व्यक्ति ने फिर दूसा बोर लगाया उसने कहा कि जिन भी सरी मानने ये कमिया लिखी है ये छैनी है, ये हथोड़ा है इस कमी को ठीक कर दें और एक भी नहीं आया करिया करने के लिए, एक्षन करने के लिए, काम करने के लिए एक भी नहीं आया सुधार के लिए और पिटिक्रिया करने के लिए और उसमें रुकावट डालने के लिए और पिटिवाद करने के लिए रेटिलेट करने के लिए पिटिशोद करने के लिए सबी आ गए यानि काम करने एक नहीं आया उसको ठीक करने एक नहीं आया ये इस्तिती बहुत ज़्यादा निगेटिव और निकम्मी पैदा हो चुकी है कोई काम कर रहा है, किसी ने संठन बनाया है कोई सौ साल से लगा हुआ है, किसी की कोई विचार धारा है कोई अपने कारल्य बना रहा है, कोई अपने लोगों को कुछ दे रहा है कोई अपनी स्टडिजी पर चल रहा है कोई किसी तरह किसे चीज़े चल रहा है उसका काम है वो कर रहा है, उसे वही करना है क्योंकि उसने उस सीखा है उसके लिए वो अपना जीमन दे रहा है चल रहा है उसको वो क्रिया कर रहा है आप क्या कर रहे हो उसकी क्रिया में शामिल होके पिट्टी क्रिया दे रहे हो उसको आप उसको recognize कर रहे हो आप उसको कह रहे हो तेरी मूर्ती तो ठीक है मगर मूर्ती में ये कमी है ये कमी है ये कमी है आप मूर्ती को recognize कर रहे हो आप उसको कह रहे हो कहां मूर्ती हैं मानते हैं अरे आप अपना मूर्ती बनाओ ना आप 20 मूर्ती बनाओ 30 बनाओ, 50 बनाओ कुछ रोकता है आपको आप उसमें क्यों जागे बार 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 अपनी उंगल कर रहे हो क्यों उसमें जागे अपनी लकडी कर रहे हो क्यों आप उसको जागे कुरेद रहे हो क्यों उसको पृतिक्रिया दे रहे हो आपको डेटिलेट करने के अलावार कुछ नहीं आता हिम्मत नहीं है, अपना काम करने की नहीं है किसी ने अगर एक भवन मराया है तो आप उसके भवन को रोकने में लगे हुए हो आप उसे पिर्टी क्रिया दे रहे हो आपने अपने लाखो घंटे लाखो सेकिंड आपने अपना नेट अपना टाइम उस पे लगा दिया are इतने में तो आप दस बना लेते आप अपना बनाने लायक नहीं हो तो किसी को पिर्टी बात करने का आपको राइट भी नहीं है दरसल क्रिया कीजिए पिट्टी क्रिया मत कीजिए जो पटिकार आप कर रहे हैं उस से जिसका पिट्टीकार कर रहे हैं उसको फायता होता है उसको एनरजी मिलती है ये ठीक ऐसे मैं आपको बताओ एक औरत ने एक पाजेव खरी दी और एक उसने अंगुटी खरी दी अब पाजेव अंगुटी उसने खरीद ली और गाउंग को पता नहीं चला तो उसने का कि हमने ये अंगुटी खरीद दी और ये पाजेव खरीद दी और गाउंग को पता नहीं चला तो फाइदा क्या हुआ जब तक 10-20 लोग जलन से ना बर जाएं, ईर्शा से ना बर जाएं, परिसान ना हो एं, जब तक 10-20 लोग कुवे में खूदके ना बर जाएं इस कारण से, तब तक इसका मज़ा नहीं है। तो उसना का ऐसी बात है तो ठीक है मैं गाउं की दावत को बलाता हूं तो उसने गाउं की दावत बलाई और गाउं की दावत पहले क्या होती थी पतलों पर नीचे बैठ खे और वो जो और थी वो अपनी पाजे पहन के और अपनी अंगुठी पहन के आई और पाजे बजाती हुई सबको दिखाती हुई और अंगुठी दिखा नहीं है तो कैसे करें तो अंगुठी को उसने ऐसे किया और अंगुठी को ऐसे करके कहती है जहाँ पसो जहाँ पसो जहाँ पसो जहाँ पसो जहाँ पसो यानि कि यहाँ खाना पसो यहाँ पसो यहाँ पसो पाली में पसो ब या जहापस्यों जहापस्यों की अमुठी देखें। जिसको पिट्टी क्रिया दे रहे हैं तब उसको फाइदा ना हो अगर आपकी पिट्टी क्रिया से उसको फाइदा हो तो नहीं देना चाहिए और आपकी पिट्टी क्रिया से अगर उसको नुकसान हो तो जरूर देना चाहिए और आपकी पिट्टी क्रिया से अगर आपको फा जीतने का ये यद्ध है इसमें जीतने के लिए आपको अपनी पितिक्रिया बचाने चाहिए अगर आपकी पितिक्रिया पर अगर कोई आदमी रिकोनाईज होता है तो पृतिग्रिया रूख लीजिए अगर मेरे मानने पे तेरा गौड exist करता है तो मैं ऐसी माननेता नहीं देता तेरा गौड खतम हो जाता है फिर तेरा गौड नहीं रहता क्योंकि गौड की पहली सर्थ है कि मानना है है नहीं मानना है तो जिसको आपने मान लिया वो गौड हो गया और जिसको आपने नहीं माना आप गौड हो गये कितना सीधा सा फार गौड है जिसको आपने मान लिया वो गौड हो गया क्योंकि गौड की पहली करणिसन है कि आपको मुझे मानना है मैं हूँ या नहीं ये सवाल नहीं और जब आप मान लोगे तो उसमें ये भी मानना है कि मैं हूँ यानि आपके मानने से मैं गौड हूँ और अगर आप मुझे नहीं मानते हैं तो फिर आप गौड हो गए यानि अगर मैं नहीं मानता तो मैं God हो गया उसके लिए कितनी छोटी सी, कितनी सल बात है आप पिट्टी क्रिया देना बंद कीजिए क्रिया सुरू कीजिए, एक्सन सुरू कीजिए रेटिलेट मत कीजिए, पिट्टी बाद मत कीजिए एनरजी को बचाईए आप कोई अच्छा काम नहीं कर रहे हैं आप कहीं जंडे नहीं कार रहे हैं आप कहीं ऐसा काम नहीं कर रहे हैं कि कोई बहुत उंचा शांदार है और आपको मैडल मिलने वाला है मैडल आपको जब मिलेगा जब क्रिया वादी काम आपका बहुत बड़िया होगा आप यहां से डाउनलोड करकर Team22 से या Facebook से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भासा में आप बतल सकते हैं, उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं, आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो क पराइस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा share करके या इसको आगे भेज कर या इसका link भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको print करकर या इसको load करकर या download करकर या इसको TV में बच्चों को दिखाकर या किसी को gift करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान, धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद तम्मं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी गुद्धं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी धम्मं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी धम्मं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी दम्मं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी संगं सरेणं गच्छामी दोखियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी तरतियं पी बुद्धम सर्णं कच्छानी दोखियं पी बुद्धम सर्णं कच्छानी तरतियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी